Hey guys, this is Pratibha, welcome to the channel. आज के इस वीडियो में मैं आप सबसे शेयर करूंगी मिठाई बनाने की रेसिपी। यस गाइस, दिवाली आने वाली है, फेस्टिवल सीजन चल रहा है, तो मिठाई बनाना तो बनता है। और ये मिठाई जो है मैंने घर में ही बनाई है। ऐसा लग रहा है ना जैसे इसे मार्केट से लिया है, लेकिन इसे मैंने घर में ही बनाया है। और ये झटपट बनकर तैयार हो जाती है। जितनी ही ज़्यादा देखने में ये अच्छी लग रही है उतनी ही ज़्यादा टेस्टी है खाने में है और बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए देख लेते हैं मिठाई बनाने की रेसिपी। मिठाई बनाने के लिए यहाँ पे सबसे पहले मैंने दो कप milk powder लिया है। एवरीडे का milk powder मैंने इस्तेमाल किया, आप किसी भी ब्रांड का कर सकते हैं। और एक कप पाउडर चीनी है। शक्कर को मिक्सी में आप पीस लीजिए चिकना और इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो milk powder को और पाउडर चीनी को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। आप मेजरमेंट के लिए कोई भी कप या फिर कटोरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है एक कप दूध। दूध जो है ना ही ज़्यादा ठंडा है ना ही ज़्यादा गर्म है, रूम टेम्परेचर में मैंने लिया है। और बस इसमें थोड़ा थोड़ा सा मिक्स करते हुए इसका एक स्मूथ सा बैटर बना लेंगे। तो याद रखिएगा गाइज, इसमें थोड़ा थोड़ा सा ही मिक्स करना है दूध, धीरे धीरे करके ही आप मिक्स करें। अगर एकदम से मिक्स कर देंगे तो फिर इसमें लम्प्स पड़ जाएंगे, यानी गठाने पड़ जाएंगे और उसे हटाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो बस इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा दूध डालकर एक इसका स्मूथ सा बैटर तैयार कर लेना है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल इसमें कोई भी गठाने नहीं पड़ी हैं और एक स्मूथ सा बैटर तैयार हो गया है। अब बना लेते हैं मिठाई। मिठाई बनाने के लिए गैस पे मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई है। गैस का फ्लेम लो कर देंगे और बैटर को हम कढ़ाई में डाल देंगे और कंटिन्यू चलाते हुए इसे लो फ्लेम में पका लेंगे। तो जैसे मावा बनाते हैं ना हम, बस उसी तरीके से हमें इसे पका लेना है। याद रखिएगा गैस का फ्लेम लो रखना है। अगर आप हाई या फिर मीडियम फ्लेम में पकाएंगे तो मिठाई जो है वो जल जाएगी। तो आप देख सकते हैं इसे पकाते हुए मुझे तीन से चार मिनट हो गए हैं और ये बैटर जो है वो गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। तो बस इसी तरीके से कंटिन्यू चलाते हुए हमें इसे पका लेना है। अब मैं इसमें डाल दूँगी हाफ टी स्पून घी और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब तक जो मिश्रण है, यानी जो मिठाई का मिश्रण है, ये जब तक कढ़ाई ना छोड़ने लगे तब तक, यानी कढ़ाई से सेपरेट ना होने लगे तब तक हमें इसे पका लेना है। तो इसे पकाने में पाँच से छः मिनट लगते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मिश्रण है वो कढ़ाई से सेपरेट होने लगा, अलग होने लगा है। तो बस अब कर देंगे गैस का फ्लेम बंद और बना लेंगे मिठाई। तो सबसे पहले मैंने चॉपिंग बोर्ड में आधी चम्मच घी डालकर इसे ग्रीस कर लिया है और जो हमने मिश्रण तैयार किया था उसे हम इसमें डाल लेंगे और हाथों की मदद से इसे थोड़ा सा मसल लेंगे।
और अब मैं इसके कर लूँगी दो भाग, क्योंकि एक पार्ट में मैं कोको पाउडर डालूँगी और एक पार्ट को हम रख देंगे साइड में। और इसमें हम डाल लेंगे चॉकलेट पाउडर या फिर कोको पाउडर, या फिर आप चाहें तो कलर भी डाल सकते हैं अपने पसंद का। तो यहाँ पे मैं ढाई चम्मच कोको पाउडर डालूँगी और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कोको पाउडर डालने से इसका टेस्ट जो है बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होता है और एकदम चॉकलेट सा फ्लेवर आता है इसका और बच्चों को ये बहुत पसंद आता है। तो बस इसी तरीके से हमें इसमें मिक्स कर लेना और आप देख सकते हैं चॉकलेट डो जो है वो बनकर तैयार हो गया है। अब चॉपिंग बोर्ड में हाफ टेबल स्पून तेल डालेंगे और इसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ब्रश की मदद से या हाथों की मदद से। और अब इसके हम रोल बनाकर तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हम चॉकलेट रोल बना लेते हैं। चॉकलेट डो में से उसके दो पार्ट करेंगे और इस तरीके से रोल बनाते हुए थोड़ा सा हाथों की मदद से इसे फ्लैट कर लेंगे, लंबा और फ्लैट कर लेंगे और इसे अब रख देंगे साइड में। इसी तरीके से हम दूसरा रोल भी बनाकर तैयार कर लेंगे। थोड़ा सा रोल करके इसे फ्लैट कर देंगे और सेम प्रोसेस हम वाइट वाले डो में से भी करेंगे। तो इसके भी हम दो भाग कर लेंगे और इसी तरीके से रोल बनाते हुए इसे थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे। इसी तरीके से हमें दोनों रोल जो है बनाकर तैयार कर लेने हैं। ये देखिए, और दूसरा रोल भी तैयार हो गया है। तो अब बना लेते हैं मिठाई। सबसे पहले हम रखेंगे वाइट वाला रोल, उसके बगल में रखेंगे चॉकलेट रोल और दोनों को अच्छे से चिपका लेंगे। हल्के हाथों से चिपकाना है। और अब चॉकलेट रोल के ऊपर रखेंगे वाइट वाला रोल और वाइट वाले रोल के ऊपर रखेंगे चॉकलेट वाला वाला रोल, यानी अल्टरनेट रखेंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से, और बस अच्छे से चारों को हम चिपका देंगे ताकि जो मिठाई है वो अच्छे से सेट हो जाए। ये देखिए गाइस, और अब इसे मैं 20 मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दूँगी। 20 मिनट बाद ये देखिए मिठाई जो अच्छे से सेट हो गई है। अब मैं इसमें लगा दूँगी चांदी का वर्क। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट से भी इसे सजा सकते हैं।
और अब आप इसे कट कर लीजिए। तो मैं जो है इसे मीडियम शेप में ही कट करूँगी, यानी ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटे मिठाई बनाएंगे। आप चाहें तो अपने हिसाब से थोड़ा बड़ा या फिर छोटा कर सकते हैं। तो ये देखिए, चाकू की मदद से हम इसे काट लेंगे स्क्वायर शेप में। और यहाँ पे जो है मैं मिठाइयों के ऊपर बादाम को लगा दूँगी थोड़ा थोड़ा सा, मतलब एक बादाम के मैंने दो पार्ट कर लिया और उसे हम इसमें चिपका देंगे। आप चाहें तो अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स, काजू या फिर पिस्ता लगा सकते हैं। और ये देखिए गाइस, झटपट milk powder instant मावा मिठाई बनकर तैयार हो गई है। लग रही है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़िया और कितना आसान है इसे बनाना, और ये जितनी अच्छी देखने में लग रही है उतनी ही ज़्यादा टेस्टी खाने में है, और बनाना तो आपने देखा ही कितना आसान है। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.